तो दोस्तों काफ़ी सारे भाई का मेरे पास में कमेंट आ रहा है कि हमारा colour trading के अंदर लॉस हो चुका है और हमें लेवल मेंटेन नहीं करना आता। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि दोस्तों आप लेवल मेंटेन करके कैसे गेम प्ले कर सकते हो। अगर दोस्तों आप colour trading के अंदर अगर आप लेवल मेंटेन करके गेम प्ले करते हो तो आपका हंड्रेड परसेंट आपका विनिंग ही होगा। अगर दोस्तों आप लेवल मेंटेन नहीं करके खेलते हो तो आपका लॉस ही होगा। अगर दोस्तों आपके पास में पाँच सौ रुपये है तो आप पाँच सौ रुपये से भी दोस्तों आप एट लेवल मेंटेन करके रख सकते हो। अगर दोस्तों आपको एट लेवल के अंदर आपको विनिंग करना है तो दोस्तों आप मेरे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया है, आप जल्दी से वहां पर जाओ, वहां पर जाकर आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो। आपका जिस भी colour trading के अंदर लॉस हुआ है वो दोस्तों आपका लॉस रिकवर होने वाला है। और दोस्तों मेरे टेलीग्राम ग्रुप में दोस्तों आपको एट लेवल के अंदर ही विनिंग देखने के लिए मिलता है। तो चलो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा अगर आपके पास में पाँच सौ रुपये है तो आपको कैसे लेवल मेंटेन करना है। अगर दोस्तों आपके पास में हज़ार रुपये है तो भी आपको कैसे लेवल मेंटेन करना है। पंद्रह सौ रुपये से भी आपको लेवल मेंटेन करना सिखाऊंगा, साथ में दोस्तों आपको दो हज़ार रुपये से भी लेवल मेंटेन करना सिखाऊंगा, ठीक है ना दोस्तों। तो अभी दोस्तों हम बात कर लेते हैं, जिस भाई को लेवल मेंटेन करना नहीं आता वो इस वीडियो को लास्ट तक और ध्यान से देखना, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको लेवल मेंटेन करना सिखा दूंगा, ठीक है ना दोस्तों। अगर दोस्तों आपको colour trading के अंदर किसी भी गेम के अंदर सौ रुपये है तो दोस्तों आप लेवल मेंटेन नहीं कर सकते, ठीक है ना दोस्तों। सौ रुपये से आप लेवल मेंटेन नहीं कर सकते। सौ रुपये से दोस्तों आप एक दो रुपये एक दो रुपये लगाकर ही गेम प्ले करना। अगर दोस्तों आपके पास में सौ रुपये से ज़्यादा अगर आपके पास में पाँच सौ रुपये है तो आप बड़ी आराम से दोस्तों आठ लेवल मेंटेन कर सकते हैं पाँच सौ रुपये से। अगर दोस्तों आपके वॉलेट में पाँच सौ रुपये है तो आप आराम से आठ लेवल मेंटेन करके गेम प्ले कर सकते हो। प्लस दोस्तों आपके पास में पैसे बचने वाले हैं, ठीक है ना दोस्तों। तो चलो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ पाँच सौ रुपये से आपको कैसे लेवल मेंटेन करना है। अगर दोस्तों आपके वॉलेट में पाँच सौ रुपये है, ठीक है ना, पाँच सौ रुपये है तो दोस्तों आपको पहली जो चाल है वो दोस्तों आपको एक रुपये की लगानी है। चाहे दोस्तों आप बिग पे लगाओ चाहे दोस्तों आप स्मॉल पे लगाओ, दोनों में से किसी एक पे दोस्तों आपको एक रुपये की चाल लगानी है। अगर आपका ये लॉस हो जाता है, एक रुपये मान के चलो आपने बिग पे लगाया है और दोस्तों वहाँ पे स्मॉल आ गया, तो दोस्तों ये आपका एक रुपये का लॉस हो चुका है। फिर से दोस्तों आपको दो रुपये की चाल चलनी है, दो रुपये की चाल चलनी है वो दोस्तों मान के चलो आप फिर से बिग पे या फिर स्मॉल पे अपने हिसाब से जिस पर भी आप लगाते हो, फिर से दोस्तों आपका यहाँ पर लॉस हो चुका है। कोई बात नहीं दोस्तों, आपका लॉस हो चुका है, दो लेवल हो चुके हैं। फिर दोस्तों आपका चार चार रुपये लगाना है आपको, ठीक है। चार रुपये भी दोस्तों आपका लॉस हो जाता है। फिर दोस्तों आपको आठ रुपये लगाना है। अगर दोस्तों आपका आठ रुपये विनिंग होता है, दोस्तों आठ रुपये विनिंग होता है तो दोस्तों आपको क्या करना है, फिर से आपको एक रुपये से स्टार्ट करना है।
अगर दोस्तों आपका फोर लेवल के अंदर विनिंग हुआ है, आप क्या करते हो, फोर लेवल के बाद में आप दस रुपये लगा देते हो। नहीं दोस्तों, आपको दस रुपये नहीं लगाना है, आपको फिर से एक रुपये से ही स्टार्ट करना है, तभी दोस्तों आप लेवल मेंटेन करके खेल सकते हो। अगर मान के चलो आप पहले लेवल में ही आपका विनिंग हो गया, मतलब आपने एक रुपये लगाया और आपका विनिंग हो गया, फिर से दोस्तों आपको एक रुपये से स्टार्ट करना है। एक रुपये से स्टार्ट करना है, ऐसे नहीं है कि हमारा एक रुपये लगाया हमारा विनिंग हो गया, फिर से दोस्तों विनिंग होने के बाद में आप दस रुपये लगा देते हो। नहीं दोस्तों, आपको दस रुपये नहीं लगाना, आपको फिर से एक रुपये से ही स्टार्ट करना है। ये तो दोस्तों आप पाँच सौ रुपये से कर सकते हो। अगर दोस्तों आपके पास में हज़ार रुपये है तो आप तीन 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 रुपये भी लगाकर लेवल मेंटेन कर सकते हो, जो अभी देख सकते हो। पहले तीन रुपये लगाना है, फिर छः रुपये लगाना है, फिर बारह रुपये लगाना है, फिर पच्चीस रुपये लगाना है, फिर दोस्तों पचास रुपये लगाना है, फिर दोस्तों आपको सौ रुपये लगाना है। जब तक दोस्तों आप आठ लेवल तक आओगे आपकी हंड्रेड परसेंट दोस्तों आपकी विनिंग ही हो जाएगी। अगर दोस्तों आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप को, टेलीग्राम की ग्रुप के अंदर जो प्रेडिक्शन आती है आप उसको फॉलो करते हो तो दोस्तों आपको एक या फिर दो लेवल के अंदर ही आपको विनिंग मिल जाता है। अगर दोस्तों आपको पैसा कमाना है तो आप लेवल मेंटेन करके खेलो। कलर ट्रेडिंग के किसी भी गेम के अंदर लेवल मेंटेन करके खेलना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप लेवल मेंटेन करके खेलते हो तो आपका हंड्रेड परसेंट विनिंग ही होगा। ठीक है, ये तो हो गया दोस्तों हमारा हज़ार रुपये वाला। अब दोस्तों पंद्रह सौ रुपये वाली बात करते हैं। पंद्रह सौ रुपये अगर आपके वॉलेट में है तो आपको चार रुपये से स्टार्ट करना है। चार रुपये लगाओ, आठ रुपये लगाओ, सोलह रुपये लगाओ, पैंतीस रुपये लगाओ, पिचहत्तर रुपये लगाओ, डेढ़ सौ रुपये लगाओ, तीन सौ बीस रुपये लगाओ। अगर आपके पास में पंद्रह सौ रुपये है और आपको आठ लेवल ऐसे मेंटेन करना है, ठीक है, आठ लेवल तक दोस्तों आपका हंड्रेड परसेंट विनिंग हो जाएगा। किसी भी टेलीग्राम ग्रुप को आप फॉलो करो, आपका आठ लेवल के अंदर ही विनिंग मिल जाता है। रुपये से स्टार्ट करना है, अगर आपके पास में दो हज़ार रुपये है तो छः रुपये लगाओ, बारह रुपये लगाओ, पच्चीस रुपये लगाओ, पचास रुपये लगाओ, सौ रुपये लगाओ, एक सौ बीस रुपये लगाओ। अगर दोस्तों आपका लॉस होता है तब भी लगाना। अगर मान के चलो आपने छः रुपये लगाया और छः रुपये आपका पहला ही विनिंग हुआ, विनिंग हुआ, फिर से दोस्तों आपको छः रुपये से ही स्टार्ट करना है। आपका अगर पाँच लेवल तक आपका आ चुका है, पाँच लेवल के बाद में छठे लेवल के अंदर आपका विनिंग होता है तो आपको फिर से एक लेवल से स्टार्ट करना है, फिर से आपको छः रुपये से स्टार्ट करना है। ऐसा नहीं है कि पाँच नंबर पे आ गया हमारा पाँच, मतलब पाँच लेवल हमारा मिस गया, छठे लेवल के अंदर हमारा विनिंग हुआ, फिर हम ऐसा करते हैं नेक्स्ट हम पचास रुपये की चाल चल देते हैं। ऐसा मत करना दोस्तों, ऐसा आपका लेवल नहीं होगा और आप फिर से लॉस में चले जाओगे। इसी के कारण दोस्तों हंड्रेड परसेंट जो बंदे हैं वो कलर ट्रेडिंग के अंदर लॉस में जाते हैं, क्योंकि दोस्तों वो लेवल मेंटेन करके नहीं खेलते। मैं तो कहता हूं दोस्तों आप किसी भी ग्रुप के अंदर रहो, आपको 10 लेवल तक का फंड रखना है। 10 लेवल तक का फंड रखते हो तो आप 100% उस ग्रुप के अंदर विनिंग करने वाले हो, ठीक है ना दोस्तों। और दोस्तों अगर आपको लेवल मेंटेन करके गेम प्ले करना है तो दोस्तों आप मेरे डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया है, वहाँ पर आ जाओ, आपका 100% विनिंग होगा। किसी भी कलर ट्रेडिंग के अंदर आपका लॉस हुआ है तो आपका वहाँ पे विनिंग हो जाएगा, आपका लॉस रिकवर हो जाएगा, ठीक है ना दोस्तों। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ अभी आप लोग समझ गए होंगे कि लेवल कैसे मेंटेन करते हैं। अगर आप लोग समझ गए तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर देना और ऐसी वीडियो और देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलो दोस्तों फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में।